हाई गाईज वाकम बाक टो माई चानल माई नेम इस साइप्रिया सो आज हम लोग जा रहे हैं वश्नो देभी यात्रा में तो अभी हम लोग हैं गुरगाउं मेट्रो स्टेशन में हमारी जो ट्रेन है वो आ चुकी है अभी मेट्रो से हम लोग जाएंगे न्यू डेली टिकट नहीं मिला इसलिए हम लोग जामों तक किये थे उसके बाद पूरी नाइट जानने खतम करने के बाद हम सुभा जामों में पहुंचे वहां पे हम लोग बस टंड गए थे बस से हम लोग कट्रा जाएंगे ट्रेन की टाइमिंग थोड़ी लेट थी इसलिए हम लोग में गए जो की थोड़ी जल्दी पहुंचेंगे और हमारी जो वश्नव देवी आत्रा है वो स्टार्ट करेंगे तो इसलिए हम लोग बस में बैट भी चुके हैं और बहां की नेचर की बात करें तो बहुत ही ब्यूटिफुल है बारिस भी हो रही थी और आप देख सकते है पूरी एरिया जो है काफी ग्रीन एरिया है तो गाइस नेचर को इंजोई करते करते मेरे घर वाले भी बहुत इंजोई कर रहे थे और सुबह के आट बज़ रहे थे तो वैश्नवी को भी नींद आ रही थी बच्चे को लेके जा रहे हो तो उनका थोड़ा जो नींद वग है अगर आप यात्रा में जा रहे हो तो आईडी काट लेने के बाद हम लोग गए भुजनाले में 12 बज रहे थे तो हम लोग लंच करके हमारी यात्रा जो है वो श्टार्ट करते तो बच्चे को लेके आ रहे हो तो सही से जो वो खाना पसंद करते हैं उनको खिलाओ तो यह पॉंच गए उसके बाद हम लोग लंच करके आज के चेक पॉंट में अभी बहुत लंबा लाइन है यहां पर आपकी यात्रा पच्छी और आईडी काड चेक होती है उसके साथ आपके बैग में क्या क्या आप लेके जा रहे हो ऊपर वो भी चेक होती है तो इसलिए तोड़ा सा केरफुल रहे ऐसे कुछ चीज ना ले जो की अलाव नहीं है और यहां पर लेडिस और जेंट्स की जो है अलग-अलग चेकिंग होती है तो गाई सिकुरिटी चेकिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है अगर आपकी फैमिली मेंबर रहे गए हैं तो आप बाहर आके वेट करें और वेट करने के बाद अगर आप फैमिली मेंबर या फ्रेंट्स के साथ जारे हो तो मिलके आपकी आत्रा जो है आप स्टार्ट कर सकते हो तो आरा आत्रा भी स्टार्ट हो च toughest होगी है तो चले चलते हैं जे मातादी जात्रा में जाने के लिए बहुत सारी सुगधाईं भी हैं जैसे कि आप ज्यादा नहीं चल सकते तो घोड़े में जा सकते हो पेदल में भी जा सकते हो घोड़े में आपको अलग प्राइस रहेगा और छोटे बच्चों के लिए पहले पिट्थू था अभी वाकर में अझाएं के लेंगे सटि अक है जैँ आप देश्च कोनलो मनीं के बाद यहां उन्दिर यहां कि नदिबि यहां पे है जब हनुमाण जी को प्यास लगी थी तब माता ने धनूस में वो गंगा को प्रकट किया था उसको बान गंगा कहते हैं यहां पे भी लोग मंदिर को दर्सन करते हैं उसके बाद कुछ देर चलने के बाद चरन पादुका की मंदिर आती है जो कि यहां पे भी आप दर्सन कर सकते हैं माता कुछ के लिए यहां पर रुके थे और ये भी मंदिक काफी सुन्दर है लेकिन यहां पर कैमरा लाओ नहीं था रास्ते में बीजबीज में आपको पानी मिल जाएगी मेडिकल की फेसिलेटी भी मिल जाएगी और नवरात्री से पहले हम गए थे तो ज्यादा भीड नहीं थी और काफी अच्छा था अब बारी सी भी नहीं हो रही थी कि धूक ज्यादा नहीं था तो चलने में ही पर काफी है अच्छा लग रहा था और रास्ते में आपको बीजबीज में बेटने के लिए रेष्ट करने के लिए मिल जाएगी सीट वगेरा और हम पॉंट पॉंट से छे बज गए थे और दो कुमारे क्रॉस करने के बाद एक भोजना दर मिला हमें ज्योंकि दो सा पॉंट भी था बहां पे हम लोग कुछ बास और काफी ज्यादा जो है पैर दर्द हो रहा है बच्छों के हम लोग जा रहे हैं बच्चे जों पहले ही जा चुके लिए और भापी मम्मी और धर्या हम लोग पीछे जा रहे हैं तो भाबन में पहुंचने के बाद मैं आप से कंटिन्यू कर दी हूं जय माता दी जै माता दी जै माता की भवन यह है माता की भवन जो कि इसकी लाइटनिंग आप देख सकते हैं काफी सुन्दर है लेकिन अंदर मोबाइल एलाव नहीं है फोटोग्राफी कुछ भी एलाव नहीं है उससे पहले ही आपको लॉकर रूम में आपकी बैग और मोबाइल वगरा रखना पड़ेगा तो थंड भी बढ़ गई थी रात में तो इसलिए मैं वश्नवी को स्वेटर और क्या बगरा पहना दी थी बाहां की मौसम अचानक चेंज होती है तो इसलिए आप कर्मी की कपड़े लेके जाए और अपनी रेन कोट छत्री बगरा लेके जाए मौसम काफी जल्दी चेंज होती है बहां पे तो बच्चों को डिनर वगरा करवा कि हम लोगर ट्रून के पास गए बहां पे हमारे लोगिज वगरा रख लिए उसके बाद दर्सन किये दर्सन करने के बाद हम लोग बेठे हैं यहां पे अभी रात के बारा बज रहे हैं काफी ज़्यादा ठक भी गए थे और बट के थुड़ी के ररे रहे किंकि हमें फिष्ट से भई रख रख दर्शन के लिए जाना था तो तीन किलोमिटर भई रख रख चलने के बाद फैनली हम लोग वई रख मे पहुंचे भई रख नाथ पहुंच्ते-पहुंच्ते एक बच गया था और आप देख सकते हो काफी जादा अंधेरा भी है यहाँ पे और भीड़ भी है लोग रेष्ट भी ले रहे हैं भरमनाथ दर्सन करने के बाद अब हम लोग रिटर्न हो रहे हैं सुबह के अभी 6 बज रहे हैं फाइनली हम लोग नीचे सुबह 6 बज़े पहुंचे उसके बाद होटल आए होटल में हम लोग रेष्ट लिये पूरा दिन और थोड़ी दिर कट्रा मार्केड वगरा घुमें अभी हम लोग होटल से चेकाउट होके जा रहे हैं रेलवे मातरानी को दर्सन करने तो मुझे काफी अच्छा लगा तो अभी हम लोग जा रहे हैं रेलवे स्टेशन अगर आप यहां पर पहली बार आ रहे हो तो एक दिन ट्रेश्ट लेके आप जरूर इस मार्केड को अच्छे से गूमें यह मेरी सो गाइस फानली हम लोग पहुंचे कट्रा की रेलवे स्टेशन में और साथ पज़े हमारी ट्रेन थी तो यहां पर थोड़ा फोटो वगरा हम लोग लिए और यह बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन है जब यात्री वगरा आते हैं तो काफी जादा भीड रहती है तो अभी भीट नहीं था एंट आप अंदर से आपको दिखाऊंगी कि ज़्यादा क्लीन भी है उसके साथ बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन है तो हमारी ट्रेन जो है वो आ चुकी है अभी हम लोग ट्रेन में बैठने वाले हैं डिनर करके रेस्ट लेंगे आपको पसंद आई हो अच्छी लगी हो जै मतादी थांक्स पोग वाचिन बाई बाई गाईज झाल थाओज ऑटने ज़ झाल दो बाईब़ा थांक्सीं पहाचिना कर्ड़ में आपको अच्छीय। स्टेशने कर्वईस घस्टेशन में बाईब जहाचिन गचाभ़ बाईभ़ा रेल्गिघ।